केंद्रीय मंत्री smriti irani भारतीय जनता पार्टी का वो बड़ा नाम बन चुकी हैं जिसके बलबूते भारतीय जनता पार्टी अब कांग्रेस पार्टी को टक्कर देने के लिए पूरी तरह से तैयार है। smriti irani लोकसभा चुनाव 2019 के दरमियान BJP का एक मजबूत स्तंभ बनकर सामने आई हैं। वो स्तंभ जो अब rahul gandhi जैसे बड़े विपक्षी नेता का सामना करने के लिए पूरी तरह से तैयार है, अगर ये कहा जाए तो जरा भी गलत नहीं होगा। smriti irani के साथ smriti irani का साथ पाकर भले ही भारतीय जनता पार्टी विपक्ष का सामना करने के लिए तैयार है, लेकिन उस कलह का क्या करेंगी जो पार्टी के अंदरूनी खेमे में पैदा हो चुका है। बात कर रहे हैं हम आपसे यहाँ उस विवाद के बारे में जिसे लेकर खबरें लगातार आ रही हैं। बात कर रहे हैं हम आपसे उस विवाद के बारे में जिसके साथ तार जुड़े हैं पूर्व केंद्रीय मंत्री maneka gandhi और smriti irani के। जैसा कि आप सब जानते हैं, स्मृति और मेनका दोनों के बीच फिलहाल जो एक चीज सामान्य है, एक चीज जो कॉमन है, वो ये है कि कल तक maneka gandhi जिस मंत्रालय को संभाल रही थी, अब वो मंत्रालय उनसे छीनकर smriti irani की झोली में डाल दिया गया है। Women and child development ministry जो अब तक maneka gandhi ने संभाली, अब smriti irani उसे संभाल रही हैं। maneka gandhi के इस्तीफे को लेकर खबरें एक के बाद एक लगातार आ रही हैं और इस तरह की तमाम खबरों के बीच maneka gandhi के इस्तीफे को लेकर उठ रही आंधी के बीच smriti irani कर बैठती हैं कुछ ऐसा जिसके बाद यहां ऐसा महसूस होता है दाल में कुछ तो काला है। बता दें आपको, smriti irani ने आज से इस मंत्रालय का कार्यभार संभाल लिया है। आज ही वो अपने ऑफिस गईं, जिसकी तस्वीरें सोशल मीडिया पर छाईं, लेकिन आज से ठीक पहले एक तस्वीर smriti irani शेयर करती हैं। इस फोटो में स्मृति के साथ नजर आई हैं पूर्व केंद्रीय मंत्री maneka gandhi। maneka gandhi जो लोकसभा चुनाव 2019 में हासिल हुई भारतीय जनता पार्टी की प्रचंड जीत के बाद कहीं गायब सी होती हुई दिखाई पड़ रही थी, जिसके पीछे की वजह उन्हें कोई मंत्रालय ना देना है, ये भी कहा जाए तो गलत नहीं होगा। वो maneka gandhi अब smriti irani से मिली हैं। दरअसल स्मृति खुद मेनका से मिलने गई। मेनका के साथ अपनी ली हुई एक तस्वीर उन्होंने अपने Twitter हैंडल पर शेयर की और इस फोटो के साथ कैप्शन लिखा कि अब maneka gandhi के पदचिन्हों पर चलते हुए उन्हें इस मिनिस्ट्री का विकास करना है। सुनी होगी आपने एक कहावत, there is no smoke without fire, बिना आग के धुआं नहीं उठता। तो अगर सारी चीजें भारतीय जनता पार्टी में इतनी ज्यादा सामान्य हैं तो सफाई के तौर पर maneka gandhi के साथ की एक तस्वीर smriti irani भला क्यों पोस्ट करती हैं।
अब या तो ऐसा है कि smriti irani अफवाहों पर विराम लगा देना चाहती हैं, या फिर smriti irani इस मुद्दे को, जो दरअसल पार्टी का अंदरूनी मसला है, इसे सार्वजनिक होने से बचाना चाहती हैं, क्योंकि स्मृति के ट्वीट के ये दो ही यहाँ रूप निकलकर सामने आते हैं। या तो वो सार्वजनिक कलह नहीं करना चाहती या फिर वो अफवाहों पर पूर्ण विराम लगा देना चाहती हैं। मेनका गांधी जो हैं उन्होंने कहा है, मेनका गांधी कहती हैं कि मैं तो अभी ये जो प्रो टर्म स्पीकर बनेंगे इसकी रेस में सबसे आगे हूं। मेनका गांधी कहती हैं कि मुझे कोई मंत्रालय क्यों नहीं दिया गया, अब ये तो पार्टी ही बेहतर जानती होगी। मेनका गांधी कहती हैं कि पार्टी का फैसला है और अब बाकी फैसला सुल्तानपुर की जनता पार्टी को सुनाए। मेनका गांधी के तंज यहाँ किस ओर इशारा कर रहे हैं, ये समझने के लिए जनता जनार्दन समझदार है। भारतीय जनता पार्टी जो कांग्रेसी खेमे में मच रही हलचल, कांग्रेसी खेमे में जो तकरार की स्थिति है, काफी ज्यादा मजे लेते हुए इसके दिखाई पड़ रहे थे। कई भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता हैं जो पूरी तरह से rahul gandhi के अध्यक्ष पद के इस्तीफे के फैसले पर यहाँ चुटकी लेते हुए दिखाई पड़े, लेकिन अब जब अपनी ही पार्टी में मेनका गांधी जैसे वरिष्ठ नेता के इस्तीफे की स्थिति बन गई है तो अब ये पार्टी इस पर क्या कदम उठाएगी, ये देखने वाली बात होगी। औरों पर हंसना बहुत आसान है, लेकिन जब वही परेशानी, वही साया अपने घर पर मंडराए तब आप उससे कैसे डील करते हैं, ये देखने वाली बात होगी। तो अभी फिलहाल यहाँ सचिन पायलट को लेकर, अशोक गहलोत को लेकर, rahul gandhi को लेकर तमाम तरह के विवाद जो कांग्रेसी खेमे में हो रहे हैं उस पर बहुत मजे भारतीय जनता पार्टी ने ले लिए। अब smriti irani वर्सेस मेनका गांधी की लड़ाई पर जो विवाद उठ गया है, इसे आप कैसे थामते हो, इस पर आप कैसे पूर्ण विराम लगाते हो, ये दिखाने का वक्त आ गया है। फिलहाल के लिए आपको बता दें, राजनीति के अखाड़े में कुछ भी नामुमकिन नहीं है। तो इस अखाड़े में भी अगर भारतीय जनता पार्टी मेनका गांधी को एक तरफ करके smriti irani को आगे करके आगे की जंग लड़ना चाहे तो इसमें भी कुछ नया नहीं है, इसमें भी कुछ बुरा नहीं है। लेकिन कैसे पार्टी अपने अंदर के हालातों को सामान्य करेगी, ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल के लिए इस खास पेशकश में बस इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए SPN9news को सब्सक्राइब करना ना भूलें।